किसे देखते हैं इस बार आप?
rahul gandhi ने तो 16 साल लगातार 16 बार जो है वो सांसद रह चुके हैं congress से। congress का अभी तक 16 बार जो है सांसद हुआ है 18 में। rahul gandhi बनाम congress, ये सिर्फ इलेक्शन में आते हैं, उसके बाद 5 साल दिखाई नहीं देते। विकास इस पैसे का हुआ नहीं। अगली बार हम लोगों से चूक हुई, हम लोगों को वो मेहनत करने की ज़रूरत थी जो नहीं कर पाए। अब की बार इसको हरा करके वापस भेज देना है कि वो वहीं चला जाए जहां से आया है। 10 साल लगातार सरकार में रहे, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री नहीं रहे, modi और सोनिया गांधी, वो rahul gandhi और सोनिया जी प्रधानमंत्री रही। बहुत साफ बात है। 10 साल दिया नहीं, अब क्या दे दोगे तुम? क्या दे दोगे? क्या दिया amethi को? कुछ नहीं, सिर्फ लिया यहाँ से, amethi का नाम लिया, amethi के, amethi वालों ने तेर उनका नाम दिया है, कुछ नहीं किया। विकास के नाम पे कुछ नहीं किया। मोहनगंज से रायबरेली चले जाइए, रास्ते में एक्सीडेंट हो जाएगा, मर जाएंगे आप। ये है, ये है amethi संसदीय क्षेत्र। देखिए मोहनगंज से जगदीशपुर जाइए, ये है amethi रोड, जाइए ना, देखिए अभी जा करके एक्सीडेंट हो जाएगा, रास्ते में मर जाएंगे, मोटरसाइकिल पंचर हो जाएगी, वहां मिलेगा नहीं पंचर बनाने वाला। ये है राजीव, rahul gandhi का क्षेत्र। 15 साल में एक पैसे का काम नहीं किया। जितनी बार ये सांसद हुआ इसके निधि का एक भी पैसा लगा नहीं, सारा पैसा वापस चला गया। amethi संसद अब की बार भी पैसा चला गया, इस पंचवर्षीय का भी पैसा इसका इसके क्षेत्र का गया है। आपका कहता है 72,000 रुपए देंगे, पहले दिया नहीं, 65 साल के हिसाब दे दो, उसके बाद में फिर देखेंगे। 65 साल में जितना मिलना चाहिए हम लोगों को दे दो, फिर जिता देंगे तुमको, पहले दे के दिखाओ।
जब नहीं किया इतना काम तो प्रियंका गांधी यहाँ आकर डंके की चोट पे कहती मेरा भाई ना जीतेगा प्रधानमंत्री।
बनाती हैं, 5 वर्ष बस मेढक, बरसाती मेढक की तरह आ जाती हैं, भैया को जिता देना। इसके पहले कहाँ रहती हैं? जब amethi में लोगों को मुसीबत आती है तो कहाँ रहती हैं वो? दिल्ली में बैठी रहती हैं। दिल्ली से आकर के यहाँ देखो, पहले देखो amethi में क्या हो रहा है। और जो बेवकूफ congress को वोट करें वो करें, 5 साल बाद आए भैया को वोट कर दो। भैया से नहीं पूछ सकती हो कि भैया ने क्या किया 5 साल में, 15 साल सांसद रहे लगातार, 5 साल में क्या किया भैया ने? भैया से पूछो, उसके बाद भैया को जवाब मिलेगा, आपकी बार अच्छा जवाब मिलेगा।
लेकिन बहन कहती कि amethi से हमारा गांधी परिवार का एक इमोशनल अटैचमेंट है, हम ही को मिलेंगे वो।
इमोशनल कितनी बार करते रहेंगे, कितनी बार इमोशनल करते रहेंगे, कितने दिन हमको भूखे रखेंगे, मर जाएंगे तब। ज्यादा दिन भूखे रहने की जरूरत नहीं है अब, नहीं, अब करने वाला आ गया है, अब करने वाला आ गया है, अब जरूरत नहीं है किसी दूसरे की, ना rahul gandhi की जरूरत है, ना प्रियंका गांधी की जरूरत है। अब देश में करने वाला आ गया है, उसी के हाथ, उसी को मजबूत करना है। बात वो प्रियंका गांधी को इसीलिए लाया गया, प्रियंका गांधी को इसीलिए लाया गया, रावण बरेरा को जांच में फंस रहा है, वो, वो घोटाले में जा रहा है, अपने पति को बचाने के लिए प्रियंका गांधी यहाँ आई है, अन्यथा आदमी तुमको नहीं आना। और अगर आना भी है तो modi के खिलाफ वाराणसी से congress को प्रियंका गांधी को लड़ा देना चाहिए। अगर उनके अंदर दम है तो वाराणसी से प्रियंका modi के सामने लड़ा दें, और उसके बाद मानते हैं कि इनको राजनीति करना है, अन्यथा वो सिर्फ बड़ेरा को बचाने के लिए आई। नहीं नहीं, वो तो यहाँ आए ही नहीं तिरुई विधानसभा में, पाँच साल का समय बीत गया। भाई आप लोग खड़े हैं, बताइए ना कि तिलोई आए क्या, इस तिराहे पे आए? नहीं आए,
एक बार भी नहीं आए rahul gandhi,
नहीं आए। अब आएगा वो, अब आएगा, इलेक्शन आ गया ना, अब आएगा वो, दौड़ के आएगा, अब आएगा, उसकी बहन आएगी, सब आ रहे हैं। लेकिन पांच साल इलेक्शन को बीत जाने के बाद इस तिराहे पे वो नहीं दिखाई पड़ा।
एक बार भी सुध नहीं ली rahul gandhi ने।
ना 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 ना, नहीं, कतई नहीं, कतई बिल्कुल आता ही नहीं वो। वो तो हम लोग विरासत में जि-, जिता देते हैं ना, वीआईपी हो जाएंगे। अरे क्या वीआईपी हो जाएंगे, खाने के लिए निवाला नहीं मिलेगा, वीआईपी होकर के घूमेंगे हम। हमारे यहाँ बिजली नहीं होगी, हम वीआईपी बन के घूमेंगे। नहरों में पानी नहीं होगा, वीआईपी बन के घूमेंगे। हमको समय पे खाद नहीं मिलेगी तो हम वीआईपी बन के घूमेंगे। हमें बीज नहीं मिलेगा तो हम वीआईपी। लेकिन अब हमको जिस चीज़ की ज़रूरत है वो हमको मिल रही है, मिलना शुरू हुई है। अभी हमको साठ परसेंट मिला है, चालीस बाकी है, वो भी अब की बार ये पाँच साल सरकार बनने के बाद हमको मिल जाएगी। जो तीन चार लाख वोटों से, तीन चार लाख वोटों से जीता था, अगली बार क्या किया उन्होंने इसकी बताने की जरूरत नहीं है। तब वो एक लाख सात हजार से जीता, अब की बार वो दो लाख चौदह हजार से हार जाएगा।